दिल्ली में करोना का कहर जारी है, बहुत जादा करोना बढ़ गया है और उसी के नमद्दे नजर पिछले हफ़ते हम लोगों ने एक हफ़ते छे दिन का लॉक्डाउन लगाया था जो कि कल सुबह पांच बजे खतम हो रहा है जिस तरह से तेजी से केसे बढ़ रहे हैं दिल्ली के अंदर उसको देखते वे लॉक्डाउन लगाना बहुत जरूरी हो गया था ये एक तरह से आखरी हत्यार है कोरोना के से डील करने के लिए लेकिन जिस तरह से केसे बढ़ रहे थे ये आखरी हत्यार इस्तेमाल करना ज़रूरी हो गया था लेकिन अभी भी कोरोना का कहर जारी है और कोरोना कम नहीं हो रहा तो इसलिए उसके मद्दे नजर कई लोगों के भी जनता के बीच में भी जब हम लोगों ने बात करने की कोशिश की सबका मत यही है कि लॉकडाउन को भी और बढ़ाना चाहिए तो लॉकडाउन को दिल्ली के अंदर एक हफते के लिए और बढ़ाया जा रहा है अगले सोमवार को सुबह 5 पजे तक के लिए इस दौरान हमने देखा लॉकडाउन के दौरान की संक्रमन दर पॉजिटिविटी रेट जिसको कहते हैं यह लगबग 36-37 परसेंट तक पहुँच गई है आज तक इतनी संक्रमन दर हमने दिल्ली में तो नहीं देखी बाकी दुनिया भर में हो सकता हुई हो कहीं पर लेकिन 36-37 परसेंट तक संक्रमन दर पहुँच गई है पिछले एक दो दिन से थोड़ी सी कम हुई है आज 30 के नीचे आई है 29 पॉइंट कुछ आई है मैं यह नहीं कह रहा कि करोना खतम होने की दिशा में जा रहा है लेकिन यह अभी तथ्य हैं अभी और कुछ दिन देखना पड़ेगा हो सकता है बढ़ जाए हो सकता है कम हो ले है कि करोना से हम लोगों को मुक्ती मिले पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी ज्यादा समस्या हो रही है दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी कमी महसूस हो रही है हमने हाँ दिल्ली की इस वक्त जरूरत 700 टन की है और हमें केंद्र सरकार से 480 टन एलोट हुई है कल 10 टन और एलोट किया केंदर सरकार ने 490 टन अब दिल्ली को एलोट हुई है लेकिन ये पूरी एलोटमेंट भी अभी दिल्ली में नहीं आ रही है इसका भी काफी कम एक तरह से कल 330-335 तक ही दिल्ली पहुँची है तो 700 टन की जरूरत है इतने करोना की महमारी में उसके मुकाबले में 330-335 ही पहुच रही है ये जो ऑक्सीजन की कमी है दिल्ली के अंदर ऑक्सीजन पहुच नहीं रही है जगे जगे से जो ऑक्सीजन आनी है ये बहुत बड़ा कारण है जो ऑक्सीजन की कमी जगे जगे अस्पतालों में महसूस हो रही है लेक वहां supplier से, manufacturer से, truck driver से जो लेके आ रहा है उससे phone करकर के कोशिश कर रहे हैं कि समय पे अस्पताल में पहुँचे, मैं ये नहीं कहूंगा कि सारी कोशिशें कामयाब रही, कई जगे फेल भी हुए हम लोग और कई जगे हम समय पे oxygen पहुँचाने में हमारी टीम कामयाब भी कि जो लोग भी कोशिश कर रहे हैं उन सब का मैं धन्यवाद करना चाहता हूं कि इतने मुश्किल समय में इतनी मेहनत कर रहे हैं चूंकि oxygen इतनी इस वक्त कीमती है, इतनी कम है तो उसका management करना बहुत ज़रूरी है तो उसको management करने के लिए भी अब कल से ठोस कदम उठाना च दिये गए हैं, जिसमें हर दो-दो घंटे में, manufacturer से लेके और अस्पताल तक, end user तक, हर एक को दो-दो घंटे के अंदर अपनी oxygen के position बतानी पड़ेगी, कि manufacturer को बताना पड़ेगा कि पिछले दो घंटे के अंदर कितने ट्रक उसके निकले, supplier को बताना पड़ेगा कि कितने ट दिली सरकार को पता रहे कि कहां कमी आने वाली है, तो इसके अलावा केंदर सरकार से काफी सहयोग मिल रहा है, कल भी पूरा दिन केंदर सरकार के अलग-अलग मंत्रालेओं के साथ हमारे officers की टीम बैठी रही, और दोनों टीमें केंदर सरकार और दिली सरकार अच्छे से मिल के काम कर रही है और कोशिश की जा रही है कि जो भी सप्लाइज आने में दिक्कत हो रही है उन दिक्कतों को दूर किया जा सके और मैं समझता हूं कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर ये बहुत जादा अफरा तफरी का जो आलम है ये ठीक हो जाना चाहिए है कल मैंने हम पू अगर आपके यहां आपके राजे में या किसी कंपनी मैं कोई ऑसिजन की पूसिबिलिटी हो तो हमें ऑक्सिजन मुहिया कराइए उक्सिजन टैंकर मुहिया कराइए कुछ एक राज्यों के साद बाचीट भी शुरू हुई है जब भी कुछ कॉंक्रीट नतीजए आएंगे मैं आपको ज़रूर बताऊंगा लेकिन बहुत जादा कठिन परिस्थिती है इन कठिन परिस्थितियों के अंदर सब मिल के काम कर रहे हैं मैं उमीद करता हूं कि यह जो इतनी बड़ी अमर्जनसी हो गई है इस से हम लोगों को जल्द छुटका रहा मिलेगा बहुत बहुत शुक्रिया करें करें करें